नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत और अभिनंदन है। वर्तमान में जो टॉपिक हमारा है, Purvanchal Expressway पे निकलने से पहले कुछ बातें जान लें। आसान नहीं, ये सफ़र कैसा रहेगा, तो आज हम इस विषय पर चर्चा करेंगे। साथ साथ इससे संबंधित कुछ बिंदुओं पर भी प्रकाश डाला जाएगा। चलिए प्रारंभ करते हैं। मैं सत्यनारायण टेलर आप सभी का स्वागत और अभिनंदन करता हूं इस वीडियो ट्यूटोरियल पर। आइए एक्सप्रेसवे के बारे में जानकारी प्राप्त करें। क्या है सुपर हरक्यूस हरक्यूलिस विमान जो पीएम मोदी को Purvanchal Expressway उतारेगा? प्रश्नवाचक चिन्ह बताया गया है कि what is the super Hercules aircraft. Purvanchal expressway का उद्घाटन करने के लिए भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी वायुसेना के एक विमान द्वारा हरक्यूलिस से एक्सप्रेस पे लैंड करेंगे। इसके साथ ही सुल्तानपुर में एक्सप्रेसवे बने 3.2 किलोमीटर लंबी पट्टी पर 45 मिनट में एयर शो में होगा इस हरक्यूलिस का, जिसके बारे में जानकारी हम आपको दे रहे हैं। What is the super Hercules aircraft? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 16 नवंबर 2021 को 341 किलोमीटर लंबे Purvanchal Expressway का उद्घाटन किया। इसका निर्माण 22,500 करोड़ रुपए की अनुमानित लागत से हुआ है। ये यूपी का तीसरा रनवे वाला एक्सप्रेसवे है, जहां लड़ाकू विमान लैंडिंग और टेक ऑफ कर सकेंगे। इससे पहले आगरा एक्सप्रेसवे व यमुना एक्सप्रेसवे भी लड़ाकू विमान उतर चुके हैं, जिनका पूर्व में भी हम चर्चा कर चुके हैं। एक्सप्रेसवे के लिए यमुना एक्सप्रेसवे और आगरा एक्सप्रेसवे, जिसमें लड़ाकू विमानों को उतारा जा चुका है, उसकी जानकारी हमने पूर्व के वीडियो में भी प्रदान की गई है। स्टडी वेब एजुकेशन पर ये वीडियो अपलोड किए जा चुके हैं, आप वहां जाके भी उनका अध्ययन कर सकते हैं, सुन सकते हैं, देख सकते हैं। प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री मोदी इससे पहले एक्सप्रेसवे का उद्घाटन करने के लिए भारतीय वायुसेना के सी एक सौ तीस हरक्यूलिस विमान से Purvanchal Expressway हवाई पट्टी पर उतरे। लखनऊ से गाजीपुर को जोड़ने वाले 340 किलोमीटर लंबा इस एक्सप्रेसवे के उद्घाटन के बाद उत्तर प्रदेश के पूर्वी हिस्से की राजधानी लखनऊ से कनेक्टिविटी बेहतर हो जाएगी। Purvanchal Expressway पर उतरे पीएम मोदी। प्रधानमंत्री मोदी इससे पहले एक्सप्रेसवे का उद्घाटन करने के लिए भारतीय वायुसेना के विमान के सी एक सौ तीस हरक्यूलिस विमान से Purvanchal Expressway व हवाई पट्टी पर उतर चुके थे। लड़ाकू विमानों को आपात स्थिति में उतारने की सुविधा के लिए एक्सप्रेसवे पर 3.2 किलोमीटर लंबा हवाई पट्टी का निर्माण भी किया गया है। इसमें वायुसेना के विमान शक्ति प्रदर्शन करते हुए दिखाई दिए हैं। इस एयर शो में मिराज 2000, सुखोई 30, जगुआर विमान भी हिस्सा ले रहे हैं।
जाने हरक्यूलिस विमान के बारे में हम जानकारी प्राप्त करें। C one hundred thirty J super Hercules विमान से प्रधानमंत्री सुल्तानपुर की एयर स्ट्रिप पर उतरे और उनके साथ करीब 35 लोग थे। रण क्षेत्र में मोर्चा संभाल रहे थे। जवानों के लिए सुपर हरक्यूलिस विमान संजीवनी का काम करता है। ये वो अमेरिकी ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट हैं जो कठिन से कठिन रण क्षेत्रों में भी जवानों तक रसद पहुंचाते हैं और इसी एयरक्राफ्ट से पीएम मोदी अपनी टीम के साथ वेन्यू पर पहुंचे। C one hundred thirty J super Hercules super Hercules एक चार इंजन वाला टर्बोप्रॉप वाला सैन्य परिवहन विमान है जो C one thirty J Lockheed से वन थर्टी हरक्यूलिस के नए इंजन, फ़्लाइट डेक व अन्य प्रणालियों के साथ एक व्यापक अपडेट संस्करण वाला विमान है। इतिहास में किसी भी अन्य सैन्य विमान की तुलना में सबसे लंबा निरंतर उत्पादन हरक्यूलिस परिवार के विमानों का हुआ है। पूर्वांचल एक्सप्रेस की क्या खासियत है बातें हैं। पूर्वांचल एक्सप्रेस की खासियत बात यह है कि युद्ध की स्थिति में या प्राकृतिक आपदा की स्थिति में ये वायुसेना का विमान जो है इमरजेंसी लैंडिंग के लिए national highway, state highway, air strip पर भी हो सकता है। Purvanchal Expressway की लागत बाईस हज़ार चार सौ चौरानवे करोड़ रुपए है, जिसमें अधिकृत भूमि की कीमत भी शामिल की गई है। कितने लेन का है ये एक्सप्रेसवे? तो छः लेन का ये एक्सप्रेसवे आठ लेन तक बढ़ाया जा सकता है। 300 किलोमीटर की यात्रा केवल साढ़े तीन घंटों में पूरी की जा सकती है। यह एक्सप्रेसवे राज्य के नौ जिले लखनऊ, बाराबंकी, फैजाबाद, अंबेडकर नगर, अमेठी, सुल्तानपुर, आजमगढ़, मऊ और गाजीपुर को इसको निकलेगा। एक्सप्रेसवे का प्रवेश पॉइंट लखनऊ और सुल्तानपुर रोड पर चांदसराय गांव है, जबकि निकासी पॉइंट उसका गाजीपुर का हैदरिया गांव है, जो कि बिहार सीमा से 18 किलोमीटर दूर है। 340.8 किलोमीटर लंबी सिक्स लेन का यह एक्सप्रेसवे उत्तर प्रदेश का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे है। इस लेन में छह लाइन बनाई गई है, तीन जाने की और तीन आने की लाइनें हैं, इसलिए इसको सिक्स लेन एक्सप्रेस बोला गया है। यूपी को चुनाव से पहले पूर्वांचल एक्सप्रेस की सौगात पीएम ने सीएम को बताया। कर्मयोगी अखिलेश के लिए बोले, मेरे बगल में खड़े होने से डरते थे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आदित्यनाथ ने कहा कि 19 महीनों तक कोविड महामारी के बावजूद रिकॉर्ड तीन साल में ये एक्सप्रेसवे बनकर तैयार हो गया है। इतने ही बड़े प्रोजेक्ट को पीएम मोदी ने आज जनता को समर्पित कर दिया है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सुल्तानपुर में 341 किलोमीटर लंबे Purvanchal Expressway का आज मंगलवार को उद्घाटन किया गया। वह दोपहर में भारतीय वायुसेना के के सी वन थर्टी हरक्यूलिस विमान से Purvanchal Expressway हाईवे पट्टी पर उतरे। राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, मुख्यमंत्री योगी आद, योगी आदित्यनाथ व अन्य लोगों ने हवाई पट्टी पर प्रधानमंत्री की अगवानी की और इस मौके पर पीएम मोदी ने एक जनसभा को भी संबोधित किया। कहा कि देश की सुरक्षा उतनी ही जरूरी है जितनी उसकी समृद्धि। कहा कि Purvanchal Expressway अब आपात स्थिति में भारतीय वायुसेना के लिए एक और शक्ति बन गया है। हमारे लड़ाकू विमानों का दहाड़ उन लोगों के लिए भी होगी जिन्होंने दशकों तक देश में रक्षा के लिए बुनियादी ढांचे की अनदेखी की गई है। पीएम मोदी ने सीएम आदित्यनाथ को बताया कर्म योगी। वे बोले, योगी जी से पहले भी सरकार ने यूपी की जनता के साथ अन्याय किया है। उन्होंने जिस तरह से विकास में भेदभाव किया, जिस तरह से वे सिर्फ अपने परिवार का कल्याण किया, यूपी के लोग उन्हें राज्य के विकास के रास्ते से हमेशा के लिए हटा देंगे। आपने 2017 में ऐसा ही किया। उन्होंने पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव के लिए कहा है कि मेरे बगल में खड़े होने से भी डरते हैं। कहा, वह सार्वजनिक रूप से मेरे साथ खड़े होकर अपने वोट बैंक को खराब करने से भी डरते थे। मैं सांसद बनकर आता था, एयरपोर्ट पर मेरा स्वागत करने के बाद वे गायब हो जाते थे। उन्हें शर्म आ, आ रही क्योंकि उनके पास काम के रूप में दिखाने के लिए कुछ नहीं था। मुझे दुख है कि तत्कालीन यूपी सरकार ने सहयोग नहीं किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि मैं सात आठ साल पहले की स्थिति से हैरान था। मुझे आश्चर्य हुआ कि कुछ लोग यूपी की किस बात की सज़ा दे रहे हैं। इसलिए 2014 में जब आपने मुझे इस महान राष्ट्र की सेवा करने के लिए अवसर दिया, इसके सांसद के रूप में, प्रधानमंत्री के रूप में मैंने विकास के सूक्ष्म विवरणों से जानना शुरू किया और यूपी के बहुत सारे प्रोजेक्ट शुरू किए। गरीबों को पक्के घर दिए गए, उनके घरों में शौचालय सुनिश्चित किया गया ताकि महिलाओं को खुद को राहत देने के लिए बाहर निकलने की जरूरत न पड़े, हर घर में बिजली हो, ऐसी बहुत सारी चीज़ें वहाँ आवश्यक थी। इससे पहले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि 19 महीनों तक कोविड महामारी के बावजूद रिकॉर्ड तीन साल में एक्सप्रेस बनकर तैयार हो गया है। इतने बड़े प्रोजेक्ट को पीएम मोदी आज जनता को समर्पित कर रहे हैं। छह लेन का यह एक्सप्रेसवे राजधानी लखनऊ को गाजीपुर से जोड़ेगा। इसका निर्माण 22,500 करोड़ रुपए की अनुमानित लागत से किया गया है। एक्सप्रेसवे में लड़ाकू विमानों को आपात स्थिति में उतरने के लिए 3.2 किलोमीटर एक लंबी हवाई पट्टी का निर्माण भी किया गया है। हवाई पट्टी स्थल से प्रधानमंत्री सुखोई मिराज समेत वायुसेना के विभिन्न विमानों के एयर शो में दिखाई दिए। Thank you so much for this watching video. Have you great day. जय हिंद, जय भारत।